Good morning dear students, today we shall start the first unit and the first chapter दिल्ली सल्तनत आपके जो कोर्स कल हमने syllabus में डिसकस किया था उस कोर्स का आज हम पहला चेप्टर शुरू करने जा रहे हैं और पहला जो चेप्टर है वो है दिल्ली सल्तनत जिसमें की हम पढ़ेंगे Foundation, Consolidation, Expansion and Administrative Reforms सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की मोहमद बिन कासिम ने 326 से स्विपूर्व भारत पर आक्रमन किया था और वो प्रथम आक्रमकारी अरब आक्रमकारी भारत पर आक्रमन करने वाला था उसके पशात महमूद गजनी ने निरंतर 17 आक्रमन भारत पर दस्वी और ग्यार्वी स्थापदी में किये थे लेकिन भारत में स्थाई मुस्लिम राज्य स्थापित करने का जो उश्रे है वो मोहमद गौरी को जाता है 1175 में मौमद गौरी ने अपने विजे अभिहान भारत के परति प्रारम किये थे लेकिन अन्तिन सफलता 1192 इसुई में तराई के दूसरी यूद में उसे प्राप्थ हुई थी जब प्रिथिवराज चोहान को प्राजित करके दिल्ली में उसने अपनी प्रशासनिक व्योस्था स्तापित की थी उसने अपने योग्य सेनपती कुत्वदीन एवक को दिल्ली का सिपैसालार निक्त किया था और कुत्वदीन एवक ने 1206 इसवी में मुहमद गौरी की मृत्यू के पश्चाथ यहाँ पर स्वयम शासन की सता संभाली थी अर्थाथ 1206 से 12010 इसवी तक कुत्वदीन एवक ने शासन किया मुस्लिम राज्य स्थापित किया था यहाँ पर जो दिल्ली सल्तनत है दिल्ली सल्तनत की अगर हम बात करें तो दिल्ली सल्तनत ने लगभग 300 वर्षों तक शासन किया था 1206 से 1526 इसवी तक और इसमें कुल मिलाकर के 5 राजवंश रहे थे दिल्ली सल्तनत इस रूप में भी मैतपूर्ण मानी जाती है चूकि यहाँ से मद्यकाल का प्रारम हुआ था मद्यकाल जो भारती इतिहास का है उसे यहाँ से प्रारम माना जाता है यहाँ पर एक सभेता का ही परिवर्तन नहीं हुआ बलकि प्रशासरिक व्यवस्ता, राजनेतिक व्यवस्ता, सामाजिक व्यवस्ता, सांसकर्तिक व्यवस्ता, आर्थिक व्यवस्ता में भी कई आमोल चूल परिवर्तन हुए थे यहाँ पर स्थापत्यकला के शेतर में भी कई परिवर्तन हुए और साथ में यहाँ पर जो विदेशों के साथ संबंद थे उन संबंदों में भी कई परकार के परिवर्तन ततकालिन समय में दिल्ली सल्तनत के समय में आये थे इसलिए यह भारति इतियास में एक महतपून परिवर्तन माना जाता है दिल्ली सल्तनत की स्तापना। अब बात करते हैं कि दिल्ली सल्तनत के इतियास को जानने के हमारे पास क्या महतपून स्त्रोथ है। वैसे तो इतियास में आप पहले भी पढ़ चुके हैं कि दो प्रकार के स्त्रोथ मेतपून हैं साहितिक स्त्रोथ और पुरातात्विक स्त्रोथ। पुरातात्विक स्त्रोथ को हम प्रामेरी सोर्सेज भी कहते हैं जिसमें कि हमारे पास सिक्के आते हैं भवन आते हैं समारक है मस्जिद है, जेवर है, बरतन है, ओजार है, हथियार है, जिवाश में और अन्य प्रकार के भी अवशेश जो है उसमें समलित के जाते हैं, ये जो सल्तनत काल के समय में sources प्राफ्ट हुए हैं, उन sources को अवलोकन करके इतिहास को लिखने में जो है मैं तो पूर सायता प्राफ् अब बात करते हैं सायतेक स्त्रोत की, सायतेक स्त्रोत में सबसे पहला नाम में यहां मेंशन कर रहा हूँ, आपकी जानकारी के लिए इसे एक्स्पिलिन करने से पहले मैं ये बता दूँ कि जब भी हम किसी काल का इतिहास पढ़ रहे हैं और विशेश करके, जब एक 300 वर्ष तक का इतिहास हमने स्ट्री करना है, तो यहां पर हमारे पास स्त्रोतों की जानकारी होना अत्यनत आफशक है, इसलिए मैंने यहां पर जो सायतेक स्त्रोत है, उसको थोड़ा सा संशित में एक्स्प्रेन करने का प्रयास किया है, ताकि आपको इस चीज़ की जानकारी रहें कि दिली सल्टन के स्तोत को जाने के क्या मैतपोण जया स्तोत हमारे पास रहे हैं सबसे पहले है अलवरुनी जिसने की तारीक उलहिंद नामक पुस्तक लिखी थी और अलवरुनी मैमूद गजनी के समय में भारत आया था और भारत के जो ततकाली निस्तिती उसने यहाँ पर देखे थी, चाहे भोगोलिक स्तिती हैं, चाहे वो सांस्कृतिक है, राजनेतिक है, आर्थिक है, जो भी वो समझ पाया, उसने अपनी पुस्तक तारीकुल हिंद में इसका बिवरन दिया गया है, दूसरा नाम है अमिर खुसरो को भारत का जो वो पैरेट भी कहा जाता है, पैरेट आफ इंडिया, तूति हिंद कहा जाता है, और अमिर खुसरो ने तारीक एलाई और तुगलक नामा, ये दो मैतपूर्ण एतियासिक कृतियां उसकी हैं, इसके लावा भी उसने नह सिपेर हैं, या आशिका है, अन्य पुस्तके भी लिखी, लेकिन दो ये मैतपूर्ण पुस्तकें जह वो एतियासिक दिश्ची से मानी जाती है, अमिर खुसरो की अगर हम बात करें, तो अमिर खुसरो ने बलवन से लेकर के ग्यासुतिन तुगलक तक के काल का जो इतिहास से उसका उलेख किया था, और उसने जो एक और मैतपूर्ण जो उसकी पुस्तक है, जिसका नाम है तारीख अलाई, ये जो तारीख अलाई है, ये विशेश करके अलावदीन खिलजी के जो यात्रा विवरन है, तक्षिन भारत के जो अभियान है, उसका विवरन जो है उसमें दिया गया है, अगला जो मै जियाओदीन बर्नी और जियाओदीन बर्नी ने तारीख है फिरोजशाई और फत्वाय जहादरी जहादारी ये मेत्वपुन पुस्तकें लिखी हैं जियाओदीन बर्नी के अगर हम बात करें तो इसने भी बलवन से फिरोजशा तुगलक के समय तक का इतिहास लिखा हैं और जो फत्वाय जहांदरी हैं इसमें जो ततकालीन परचलित राज नियम थे उसका उलेख किया गया है नेक्स्ट है बाबर बाबर की जो पुस्तक है बाबर नामा इसे यह वो तुझके बाबरी भी कहा जाता है यह विशेश करके तुर्की भाषा में लिखी गई थी बाद में से फंद्रा SIX 65 हिस्वी में कुझ खाने-खाना ने फार्षी में अनुवाजित किया ठाथ हा और यह मैट पुन पुस्तक मानी जाती क्योंकि बाबर ने स्वेम इसमें भारत की स्थीति का विवरण दिया है राजिन्तिक स्थिति का वीपरंद दिया है भोगोलि स्थिति का वीपरंद दिया है नेक्स है हसन निजाम है जो असननिजाम है इसने मैं पुष्टक लिखिए adjustments और जो ताजुल मासिर है ये दिल्ली सलतनत की प्रथम आधिकारिक एतियसिक खृति희 है जिसे की हसन निजामे ने लिखी है और हसन निजामे द्वारा लिखी गई ये जो पुस्तक है इसमें दिल्ले सल्तनत के जो आरंबिक वर्ष है उनके इतिहास की जानकारी पराप्थ होती है नेक्स्ट है मिनास उसिराज, मिनास उसिराज ने तबकत नासरी नामक पुस्तक लिखी है और इस पुस्तक में विशेशुप से जो गौर डाइनस्टी है, गौर डाइनस्टी के विशे में जानकारी प्राप्त होती है और साथ में जो दिल्ले सल्तनत के नासरुदीन मुहमद शहा है उसके विशे में भी जो वो प्रकाश इस पुस्तक से पड़ता है नेक्स्ट है उत्वी उत्वी की जो पुस्तक है तारीख है यामेनी ये भी मैतपोन पुस्तक मानी जाती है अबदुल हुसेन उत्वी उसका पुरा नाम है और इसने इसे इरानियन भाशा में लिखा ह और पिशेश करके सबुक्त गीन और सुल्तान महमूद के जो काल है उन कालों का इतिहास इस पुस्तक में दिया गया है नेक्स्ट है शम्स शिराज अफीफ इसने तारीक है फिरोज शाही नामक पुस्तक लिखी है और इसमें फिरोज शाहा तुगलक की उपलवधियों का उलेख किया गया है नेक्स्ट है फिरोज तुगलक फिरोज तुगलक शार्षक भी रहा है तुलक वंश का और फुत्वत है फिरोज शाही जो उसकी आत्मकता है उसने स्वाम लिखी है जिसमें कि उसने अपनी उपलबधियों विजयों का उलेख किया गया है नेक्स्ट है एहमद सरहिंदी एहमद सरहिंदी ने तारीक है मुबारक शाही नामक पुस्तक लिखी है और इसमें सईद बंश का जो इतिहास है सईद बंश की इतिहास का उलेख किया गया है नेक्स्ट है एहमद यादगार एहमद यादगार ने तारीक है सलातीन अफगान नामक पुस्तक की रसना की और इस पुस्तक की रसना का श्रे बंगाल के सुल्तान दाउद खान को जाता है जिनके आदेशो पर एहमद यादगार ने इस पुस्तक की रसना की थी next है इबन बतूता जिसने की रहला नामक पुस्तक लिखी थी इबन बतूता आप जानते हैं कि मरोकुन जो है ट्रेवलर्स था और उसने भारत में तुगलक वंश के समय में जो हो भर्मन किया था उसकी जो वास्तिक पुस्तक है जिसको कमपाईल किया गया था उस पुस्तक का नाम एक गिफ्ट टू दोज हूँ कॉंटेंप्लेट दा वंडर्स ओफ सेटीज एंड मार्वलस ओफ ट्रेवलिंग है जिसे की रहला रहला का मतलब है यात्रा प्रतांत इसमें कमपाईल किया गया था तो यह मैतपून सोर्स है साहितिक रूप से जिनका कुलेक समशित में म विशय में लिखते हैं तो इन पुस्तकों को इन लेखों को इन इतिहासकारों को कोड करने के आफशकता आपको पढ़ेगी इसलिए इसका जववलेक यहां करना अत्यनता आफशक है अब बात करते हैं दिल्ली सल्तनत की जो की हमारा चेप्टर शुरू हुआ था दिल्ली सल 26 से 1290 इसलितक शासन किया था दूसरा है खिलजी वंश जिसने की 1290 से 1320 इसलितक शासन किया तीसरा है तुगलक वंश जिसने की 1320 से 1413 इसलितक शासन किया था उसके पशात चौता है सयद वंश 1414 से 1451 इसलितक शासन किया और पांचवा है लोधी वंश 1451 से 1526 इसलितक शास यह पाँच वंश मिलकर के ही दिल्ली सल्तनत को बनाते हैं अर्थात दिल्ली सल्तनत के इतिहास के अंतरगत यह पाँच मैतपून वंश है जिनका क्याधियन हमने करना है अब बात करते हैं सबसे पहले आगमड़ेशन के अर भीरय फाँड़ेशन में जो सबसे पहला वंश है जिसेंकिदा सब्सक्राइब मामलूक सर उपाइबन करता हैं कि जो मामलूक है मामलूक स्ब्दat का जो सही माँणय में अर्थ हैं वह कहते हैं जो slave soldier है यानि जो बंदी सैनिक है उसे मामलुक कहा जाता है या जो दास्ता से मुक्त हुआ सैनिक है उसे भी मामलुक कहा जाता है अर्थात कभी वो दास रहो लेकिन बाद में वहले ही मुक्त हो चुका हो या ऐसा जो Muslim converts है जिसे की परशासनिक और सैनिक दाई तो दिया गया है उसे भी मामलुक कहा जाता है और साथ में ऐसा Muslim rulers जिसका जो ओरिजन है वो दास की रूप में हुआ है उसे भी मामलुक कहा जाता है तो इसलिए चुकि कुटबदीन एवक जो था वो मौमद गौरी का दास था इसलिए उसके दारा जो स्थापित बंश था उसे दास बंश या मामलुक बंश कहा गया मामलुक बंश ने 1260 से 1290 बंश तक शासन किया और इसमें कुल मिला करके 10 में तपून शासक थे लेकिन उन में से हम जिनका अध्यन करेंगे मैं अभी आपको बताऊंगा सबसे पहले हम यह जानकारी प्राप्त करने कि कौन से 10 शासक है जिनका अध्यन है जह वो मामलुक बंश में किया जाता है या जो मामलुक बंश में समलित हैं सबसे पहला है कुतुप दीन एबक 1260 से 1210 दूसरा है आराम शाहा 1210 से 1211 इस्वी तीसरा है शमसुद इन इलतुतमिश 1211 से 1237 चौता है रुकुन दीन फिरोज जिसने की अपरेल से नॉंबर 1236 में शासन किया पांचवा है रजिया उल दीन रजिया अल दीन जिसे की रजिया सुल्ताना भी कहा जाता है 1236 से 1240 इस्वी तक शासन किया नेक्स जो है मुईजु दीन बहराम है 1240 स 1242 इस्वी तक शासन किया सात्वा है अलावदीन मसूद इसने 1242 से 1240 इस्वी तक शासन किया नेक्स्ट है नासिरुदीन महमूद 1240 से 1266 इस्वी तक शासन किया और बलवन इसका प्रधान मंतिर रहा बलवन नहीं वास्विक शक्तियों का उप्यों किया था नेक्स्ट है य ग्यासुदीन बलवन 1266 से 1287 सुई तक शासक रहा और अंतिम तथा दस्वा जो मामलुक वंश का शासक था वो था मुईजुदीन मुहमद कैकुबाद 1287 से 1290 सुई तक शासन किया था तो ये मामलुक वंश के 10 शासक थे लेकिन इसमें हम विशेशुप से जो अध्यन करना हमन जो आता रजिया सुल्ताना, इसके बाद बलवन ये मेटवपुन शासक थे चार जिन वेक शासिका रजिया वेगम रही इनका ही अध्यन हमने विश्तार से करना हैं मामलुक वंश के अंतरकत या दासवंश के अंतरकत या उनकी उपलबियां हमने इसमें लेखित करनी है कि क प्रकार दिल्ली सल्तनत के foundation में उन्होंने अपना युगदान दिया था आज के लिए आपको assignment मैं दे रहा हूं आपने क्या करना है explain the causes responsible for the establishment of Delhi सल्तनत अर्थाद दिल्ली सल्तनत की स्थापना के लिए कौन से महतपून कारण उत्तरदाई थे इनका सम्षित में आपने जह वो मुझे ग्रुप में लिखित में रिटन में response देना है so have a good time and have a nice day thank you